भारत में कोरोना की दूसरी लहर देखने को मिल रही है पिछले कुछ दिनों से पहले की तरह ही कोरोना पॉजितिव मामले सामने आ रहे हैं महराश्च्ट और पंजाब के कुछ हिलाकों में लोगडाउन भी लगाय गया है तो वहीं कुछ राज कोरोना नियमों को लेकर जनता पर सकताई से कारवाई करते नज़रा रहे हैं ग्रह मंत्राले के आदेशों के बाद हरियाना पुलिस लगातार मस्क ना पहनने वाले लोगों के चालान भी कर रही है बड़ते कोरोना मामलों को देखते हुए अमबाला जिला बार एसोसियेशन ने वहती एहम फैसला लिया है जिसके तहत अब साथ साल से जादा उम्रवाले वकीलों को अपने केसों की सुनवाई पर आने से छूट मिलेगी और उनको घर बैटे ही केस में अगली तारीक दे दी जाएगी इसके लावा गंभीर बिमारी से ग्रस्त वकीलों को भी केस की सुनवाई में आने से छूट रहेगी जिला बार एसोसियेशन के उप्रधान ने बताया कि हाल ही में बार एक्सेक्यूटिव मेंबर्स की मीटिंग हुई थी जिसमें ये प्रस्ताव पास किया गया कि साथ साल से उपर और गंभीर मरीज़ वाले वकीलों को सुनवाई पर आने से छूट मिलने चाहिए क्योंकि कोर्ट में बीड होने के चलते उने कॉरोना संक्रमन होने का खतरा जाधा रहता है हमने अपने प्रस्ताव को सेशन जज के पास भेजा था जिन्हों ने प्रस्ताव को पास करते हुए इसकी एक-एक कौपी सभी जजों के पास भीज़ दी है कोर्ट भी हमारे इस फैसले में पूरा सहीयोग कर रहा है वही फास्ट ट्रैक और अमिर्जंसी केसों में कोरोना साफधानियों के साथ वकील सुनवाई में हिस्सा ले सकेंगे ऐसा है हमारी एग्जेक्टिवी मीटिंग में एक एजंडा पास हुआ है कि जो अबाव सिक्स्टी इयर्स के हैं लॉयर्स मारे कोई शूर का पेशेंट है या कोई बीपी का पेशेंट है तो उनके लिए हमने कोर्ट से एक डिमांड की अपने सेशेंजर साफ से कि उनको एग्जेम्ट किया जाए और उनके केसिज में डेट्स दी जाए तो फिर हमने एक रेक्वोजिशन अपने सेशेंजर साप को निर्जा कुलवन्त कलसं है मेडम उनको दी तो रिस्पेक्टेड मेडम ने हमारी वो कंसीडर करते हुए सबी कोट्स को बाडिनेट कोट्स को भी उसकी एक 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 रेकुजिशनी कॉपी बेज के हमें वो हमारी वो एप्लिकेशन को अलाव किया और जितने भी 60 और 65 से उपर के हमारे अबाव लायर्स हैं उनको अगर कोट में नहीं आते वो तो उनको आपो मेटिकली उनके केसिज में डेट्स लग जाएंगी इसमें यही का गया है कि जो भी अबव 60 एर्ज हैं उन्होंने अगर कोर्स में नहीं आते तो उनको आटोमेटिकली कोर्स उनकी केसिस में डेट एक्स्टेंड करते गी हाँ ऐसा है अगर साथ साल के अलावा किसी और भी यंग लायर है कोई या 45 का है या 50 एर्ज का है है अगर उसको प्रावलम है तो उनका कोई सबॉडी नेट या उनका मुंशी जी जाके कोट में यह बताते हैं कि इनको भी कोई प्रावलम है है तो कोट्स हमें पूरा वह अपना हमारे ले रहे हैं किया जा रहा है पूरा भी कोटबी पूरा कोपरेट कर रही है कोट में विदाउट मास्क कोई लफ नहीं है और इसमें कोट्स हमें यह भी कर रही है कि जो बाहर से मारे clients आते हैं हमारे अगर वो नहीं आते तो हम उनकी application देते हैं court उस उमारे सारी application को load करती है और उनको exempt कर देती है क्वोट की कारवाई चलती रही है तो ऐसा है अगर कोई evidence आई हुई है जैसे कई गवा बाहर से भी आते हैं जैसे पुलिस वाले गवाह हैं ठीक है सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखके बड़े ध्यान से बड़े अराम से और वन बाइवन यह निके भीर बढ़के वहला कोई काम नहीं है और कोर्ट भी हमें पूरा कॉपरेट कर रही हैं सारे अड्वोकेट्स को साथ साल से उपर जो भी हमारे लॉयर्स आएं यहां पर वो अंलाइन अपनी पेशी जासाब के पास पेश कर सकते हैं तो बहुत इच्छा फैंसला है क्योंकि कोर्ट में मैक्सिम देखाया अपने भीड होती है हर तरह से लोग आते हैं कोई मास्क लगाते हैं कोई नहीं लगा तो साथ साल से जो उपर के जो लोग हैं वो वैसी प्रोन है आज कल किसी को कोई प्रॉलम भी हो सकती है किसी को तो शूगर है किसी को कुछ है तो इसलिए वो बहुत अच्छा फैंसला है उनको छूट दी गई है मैं कहता हूँ कि यह चूट बलकि और बढ़ने चाहिए और क के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क्लब चार्जिस फ्री और मेंटिनेंस प्री और कोई hidden चार्जिस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुप करें